हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम उपस्थित हैं आपके सामने gk gs और current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में। यह एक बहुत अच्छा प्रैक्टिस सेट है जिसमें जितने भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में कौन भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है? आपको बताना है निम्नलिखित में कौन भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है। मनरेगा, ट्राइसेम, काम के बदले अनाज, कौशल विकास कार्यक्रम। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। इन चारों ऑप्शन में से सही उत्तर जल्दी से आप बता दीजिए। अगर आप नहीं जानते तो जान लीजिए, इसमें ए वाला ऑप्शन मनरेगा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से किसका मुख्य ध्येय संपोषणीय समृद्धि था? ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, भारत में निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से किसका मुख्य ध्येय संपोषणीय समृद्धि था? नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं या फिर बारहवीं। इसमें से सही उत्तर कौन सा है आपको बताना है। तो इसमें सही उत्तर जो है वो डी वाला है, बारहवीं जो है ये बी वाला, डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष में भारत सरकार द्वारा चौदह बड़े निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया? ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष में भारत सरकार द्वारा चौदह बड़े निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ उन्यासी में या फिर उन्नीस सौ अस्सी में। तो ये कब किया गया आपको बताना है, किस वर्ष किया गया। इन चारों ऑप्शन में से जो सही उत्तर है जल्दी से आप बता दीजिए, इसमें सही उत्तर कौन सा है। अगर आप नहीं जानते हैं तो इसको जान लीजिए कि उन्नीस सौ उनहत्तर जो है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति किससे संबंधित है? दुग्ध के उत्पादन से, दलहन के उत्पादन से, खाद्यान्न के उत्पादन से या फिर तिलहन के उत्पादन से। आपको बताना है हरित क्रांति किससे संबंधित है। हो सकता है आपको पता हो, क्योंकि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जनरली कहीं ना कहीं पूछा ही जाता है। तो इसमें जो सी वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है, इसलिए सी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित राज्यों में कौन सा पारंपरिक रूप से इलायची एवं काली मिर्च का मुख्य उत्पादक है? ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित राज्यों में कौन सा पारंपरिक रूप से इलायची एवं काली मिर्च का प्रमुख उत्पादक है? तमिलनाडु, गोवा, केरल या फिर महाराष्ट्र। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। तो जल्दी से चारों ऑप्शन देख लीजिए और बता दीजिए कौन सा उत्तर सही होगा इस प्रश्न के लिए। इसमें जो सी वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं केरल, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा, सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा, केरल। अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्राजील में विशाल काफी बागानों को कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, ब्राजील में विशाल काफी बागानों को क्या कहा जाता है? एस्टेट, इंडेसियाज, सॉरी स्टेनसियाज या फिर कलखोजेस या फिर फजेंडा। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और बता दीजिए कौन सा उत्तर सही होगा। कि जिसमें क्वेश्चन दिया गया है कि ब्राजील में विशाल काफी बागानों को क्या कहा जाता है। तो देखिए इसमें जो डी वाला ऑप्शन आपका दिया गया फजेंडा कहा जाता है, इसलिए डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी। रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियानवे या फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो इसकी स्थापना कब हुई थी आपको बताना है। इसमें जो डी वाला ऑप्शन है वो नहीं, सी वाला ऑप्शन जो आप देख रहे हैं उन्नीस सौ छियानवे इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी, इसको ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। आपको बताना है वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है? वायुदाब पर, वायुमंडल में नमी पर, जल चक्र पर या फिर तापक्रम पर। आपको बताना है यह वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है। तो इन चारों ऑप्शन में से जो सही उत्तर है आपको बताना है। तो वर्षा की मात्रा जो है वायुमंडल में नमी पर निर्भर करती है, इसलिए बी वाला ऑप्शन आपके सामने जो है बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। चंदौली राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, गिरवन राष्ट्रीय उद्यान या फिर दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। इसमें से सही उत्तर कौन सा है आपको बताना है। इन चारों ऑप्शन में जो सही उत्तर है वो जल्दी से आप बता दीजिए। इसमें अगर आपको नहीं पता है तो जानिए, इसमें बी वाला जो ऑप्शन आप देख रहे हैं जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। बी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भोपाल गैस त्रासदी का कारण था। भोपाल गैस त्रासदी का कारण क्या था आपको बताना है। मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का रिसाव, सल्फर डाइऑक्साइड का रिसाव या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड का रिसाव। इसमें से सही उत्तर कौन सा है आप बता दीजिए। इसमें सही उत्तर है आपका ए वाला, मिसाइल आइसोसाइन मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था, यही आपका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संसद का वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? आपको बताना है भारतीय संसद द्वारा वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में। तो ये कब किया गया था आपको बताना है। आपके सामने चारों ऑप्शन है और जल्दी से देख लीजिए और बता दीजिए कौन सा उत्तर सही होगा। इसमें बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा, उन्नीस सौ अस्सी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में, जम्मू और कश्मीर में या फिर उत्तराखंड में। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है आपको बताना है। नेलांग घाटी किस राज्य में है? तो ये जो है उत्तराखंड में है, इसलिए डी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। डी वाला ऑप्शन इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन है आपके सामने पहला वाला फान आल्प्स पर्वत, बोरा पोलैंड, मिस्ट्रल राइन घाटी, खमसिन मिस्र। आपको बताना है ये कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है इन चारों में से। तो इसमें जो बी वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं बिल्कुल गलत दिया गया है, बोरा पोलैंड ये गलत दिया गया है, बाकी सब सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, अगले क्वेश्चन में दिया गया निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है। तो ऑप्शन है हमारा विंध्यन, कुडप्पा, धारवाड़ या फिर गोंडवाना। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। चारों ऑप्शन आप देख लीजिए और जल्दी से बता दीजिए सही उत्तर। इसमें गोंडवाना इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा। डी वाला ऑप्शन जो आपके सामने है बिल्कुल सही है, इसको ध्यान रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? जोजिला, सिपकिला, चुंबी घाटी या फिर बनिहाल। आपको बताना है सही उत्तर कौन सा है। चारों ऑप्शन आपके सामने है, जोजिला, सिपकिला, चुंबी घाटी या फिर बनिया बनिहाल। आपको बताना है सही उत्तर कौन सा है। चारों ऑप्शन आपके सामने है। इसमें ए वाला ऑप्शन इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, जोजिला इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश की सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी का उत्पादन करता है? ध्यान दीजिएगा, आपको बताना है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश की सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी का उत्पादन करता है? तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र या फिर कर्नाटक। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर जल्दी से आप बता दीजिए। इसमें सही उत्तर आपका डी वाला है, कर्नाटक इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। आपको बताना है भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन है। ऑप्शन देख लीजिए, उटकमंड, अनाईमुडी, डोडाबेटा या फिर महाबलेश्वर। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। चारों ऑप्शन आपके सामने है, बताना है कि कौन सा उत्तर सही है। तो इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, अनाईमुडी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? निम्नलिखित में से किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे अधिक है?
बिहार, हरियाणा, राजस्थान या फिर मध्य प्रदेश। आपको बताना है किसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है। ये तो बहुत जनरल क्वेश्चन है, पता होना चाहिए आपको, नहीं पता है जान लीजिए राजस्थान का क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है, इसलिए सी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के पश्चिमी तटीय मैदान में उत्तरी भाग को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? कर्नाटक तट, मालाबार, कोंकण तट या फिर मोर कोरोमंडल। आपको बताना है इसमें से सही उत्तर कौन सा है। तो इसमें सही उत्तर जल्दी से आप बता दीजिए। इसमें सी वाला ऑप्शन आपके सामने जो दिख रहा है कोंकण तट, तट इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, तातीपाका तेल शोधना शोधनशाला, ध्यान दीजिएगा, तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में अवस्थित है? तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में अवस्थित है? असम में, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। आपको बताना है यह किस राज्य में अवस्थित है। तो ऑप्शन आपके सामने है और जल्दी से बता दीजिए कौन सा उत्तर सही होगा। नहीं जानते जान लीजिए, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, इसलिए डी वाला जो होगा बिल्कुल सही होगा। हर दिन जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा हम आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और इसको शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।